आज घर पर बना है Veg thali. तो आइए आपको दिखाते हैं क्या क्या बनाए हैं और कैसे बनाए हैं। तो सबसे पहले मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो यहाँ पे Veg thali में सबसे पहले डाल रहे हैं यहाँ पे चावल, फिर डाल रहे हैं यहाँ पे तड़का, ये है चने दाल का तड़का। और साथ में यहाँ पे बनाए हैं आलू का भुजिया, बैगन का भुजिया या फिर आप बैगन भाजा भी बोल सकते हैं। और साथ में यहाँ पे चटनी। तो आइए आपको दिखाते हैं कि कैसे बनाए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे चने दाल को मैंने फूलने दे दिया था और इधर मैंने आलू काट लिया है, आलू और हरा साग है प्याज वाला। तो यहाँ पे जीरा दे दिए, फिर उसके बाद दे दिए मिर्ची, उसके बाद ये देखिए प्याज वाला साग है। तो अब इन सबको दे देंगे आलू और प्याज वाला साग को और चला लेंगे और कुछ ढक ढक करके पका लेंगे। पहले नमक दे देंगे ताकि अच्छे से गल जाए। फिर इसको 10 से 15 मिनट के लिए ढक देंगे यहाँ पे। फिर कुछ देर के बाद हम देखेंगे जब ये 80 परसेंट कुक हो जाएगा तो फिर हम यहाँ पे डाल देंगे। पहले देखिए यहाँ पे इसको चेक कर लेंगे, फिर डालेंगे यहाँ पे हल्दी। तो इसका मैं भुजिया बना रहे हैं, तो भुजिया में हल्दी ही चाहिए होता है, मैं मसाला नहीं डालती हूँ। हरा मिर्च डालते हैं लेकिन बच्चे हैं तो हरा मिर्च नहीं खाते हैं तो मैं नहीं डाल रही हूँ यहाँ पे। तो इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये लाल नहीं हो जाए। इधर मैं तड़का का तैयारी कर रही हूँ, यहाँ पे प्याज काटा है, लहसुन का पेस्ट बनेगा और टमाटर भी काट लिए हो। यही सारे मसाले जो मैं नॉर्मल डालती हूँ। और अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तड़का में जो है तेल डाले, फिर पचफोरन डाले, फिर प्याज डाल देते हैं। प्याज को हम अच्छे से चला लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। जितना आप पकाइएगा उतना ही अच्छा फ्लेवर आता है हर एक चीज़ में। प्याज को आप जितना अच्छे से पका सकते हैं। तो ये है लहसुन का पेस्ट। तो अब जो है प्याज जब मेरा पक गया तो फिर हम लहसुन का पेस्ट डाल दिए यहाँ पे। और जब पेस्ट पक जाएगा यानी कि उसमें से कच्चा स्मेल आना बंद हो जाएगा तो फिर यहाँ पे टमाटर, हल्दी डाल देंगे। फिर यहाँ पे धनिया मिर्च का पाउडर डाल देंगे और इस सबको अच्छे से चला लेंगे, थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और टमाटर भी हल्का हल्का तोड़ते रहेंगे। तो जितना पॉट में पानी था ना लहसुन वाला वो सारा डाल दिए हैं ताकि मसाला जो है वो जले नहीं और लहसुन भी बर्बाद नहीं हो। तो उसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे कसूरी मेथी और अभी भी प्याज को अच्छे से पकाएंगे, टमाटर को गलाएंगे। तो जब सब चीज़ हो जाएगा तो फिर यहाँ पे डाल देंगे चना दाल। ये देखिए अब चना दाल को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और लास्ट में डालेंगे नमक। जितना मुझे तड़का में चाहिए उतना नमक एक बार में ही डाल देंगे। फिर उसके बाद आप पानी डाल करके ढक्कन लगा देंगे। उससे पहले हम डालेंगे गरम मसाला। तो इधर देखिए बैगन को काट लिया है कुछ इस साइज़ में। तो अब इसमें डालेंगे नमक, फिर हल्दी, फिर ये है मसाला, धनिया मिर्च का पाउडर और ये है हल्दी। और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे बैगन में और पाँच मिनट के लिए बस, ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि जो है बैगन में मसाला चला जाए। देखिए पानी छोड़ दिया ना। अब जो है इसको सरसों तेल में उलट पलट करके पका लेंगे। कम आँच करके पकाएँगे ताकि जो है एक तरफ़ से भी पक जाए, दूसरे तरफ़ से भी पक जाए, वरना अंदर में बैगन कच्चा रह जाएगा। तो इधर चेक करते हैं मेरा तड़का। तड़का भी बन के तैयार हो गया। बस चम्मच से इसको चला देंगे। जितना भी खड़ा प्याज वगैरह दिख रहा है सब ख़त्म हो जाएगा। तो कंप्लीट मेरा खाना बन के तैयार हो गया है। इधर चावल है, इधर तड़का है, इधर चटनी है। तो आइए सर्व करते हैं। यहाँ पे चावल डाले, फिर डाल देंगे यहाँ पे तड़का। तड़का को मैंने धनिया पत्ता से गार्निश किया है। तड़का डाल देंगे, फिर यहाँ पे बैगन भाजा डालेंगे। ये मेरे घर में बहुत पसंद करती है मेरे बच्चे लोग। उसके बाद डाल देंगे यहाँ पे आलू का भुजिया, फिर डालेंगे ये धनिया पत्ता और टमाटर का चटनी है। तो मेरी पूरी फैमिली बहुत अच्छे से Veg thali को enjoy कर रही है यहाँ पे। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और मेरा रेसिपी कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए। देखिए मेरी बेटी को बहुत अच्छा लगता है बैगन का भाजा खाने में। तो उम्मीद है आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगता होगा। मेरे ही रेसिपी से बनाइए और बताइए कमेंट करके।